OTT पर फ़िल्में रिलीज़ करना हुआ मुश्किल, जिसकी वजह से कई बड़े स्टार्स को अब दिक्कतें आ रही हैं अपनी फ़िल्मों को इस तरह से रिलीज़ करने के लिए। जी हाँ, OTT के अब नए रूल्स आ गए हैं, जहाँ देखा गया है पिछले कुछ अरसे से काफ़ी आसानी से बड़े बड़े स्टार्स अपनी फ़िल्में सीधा OTT पर रिलीज़ करते थे, पर अब ऐसा नहीं हो सकता। अब इतना आसान नहीं होगा अपनी फ़िल्मों को OTT पर रिलीज़ करना। OTT पर अब डायरेक्ट प्रीमियर नहीं होगा क्योंकि OTT platforms ने अपनी पॉलिसीज़ को चेंज कर दिया है। जी हाँ, और इस पॉलिसीज़ में सबसे बड़ा बदलाव ये आया है कि OTT platforms ने कह दिया है कि हम OTT पर डायरेक्ट फ़िल्में स्ट्रीम नहीं करेंगे। सबसे पहले आप थिएटर में अपनी फ़िल्मों को रिलीज़ करो और फिर उसके बाद ही अपनी फ़िल्मों को OTT platform पर रिलीज़ करने के लिए लेकर आओ। और इस बदलाव के पीछे की वजह ये है कि आजकल लोग बड़ी गिरी हुई क्वालिटी की फ़िल्में बना रहे हैं। बहुत ही पुअर क्वालिटी फ़िल्म होती है, ज़ीरो स्टार फ़िल्म होती है और उसे भी लोग OTT platform पर महँगे दामों पर बेच देते हैं। और इन फ़िल्मों को OTT जब सीधा स्ट्रीम करता था तो OTT को कोई फ़ायदा नहीं हुआ, उन्हें नुकसान ही हुआ। इसीलिए अब OTT platforms ने ये कहना शुरू कर दिया है कि तुम सबसे पहले अपनी फ़िल्मों को थिएटर्स में रिलीज़ करो और फिर OTT पर आओ। अब जाहिर सी बात है, अगर लोगों को अपनी फ़िल्मों को थिएटर्स में रिलीज़ करना पड़ेगा तो उसके लिए कुछ पैरामीटर्स हैं जो उन्हें फॉलो करने पड़ते हैं, जिसके चलते फ़िल्मों की क्वालिटी वैसे ही सुधर जाएगी। इसके अलावा एक और वजह भी सामने आई है, OTT platform को लेकर इंडस्ट्री में फ्रॉड भी शुरू हो गया है। कई ऐसे लोग हैं जो इंडस्ट्री के लोगों को कहते हैं कि आप तो बस पैसा दो और फिर उसके बाद आपको जिस OTT का भी कंफर्म लेटर चाहिए वो आपको मिल जाएगा। इस स्कैम के चलते भी अब OTT काफ़ी सतर्क हो गया है। अब OTT की इस नई पॉलिसी की वजह से उन एक्टर्स को खासा नुकसान हो रहा है जो OTT platform से काफ़ी नाम और पैसा कमा चुके हैं, जिनमें एक नाम है नवाजुद्दीन सिद्दीकी का। उन्हें आगे चल के काफ़ी मुश्किल आने वाली है इस वजह से, क्योंकि नवाजुद्दीन सिद्दीकी की आगे पाँच फिल्में OTT पर रिलीज़ होने वाली थी। जोगीरा सारा रा, बोले चूड़ियाँ, अद्भुत चेहरा, नो मैंस लैंड, रोम रोम में, ये सभी फिल्में OTT platform पर रिलीज़ होने वाली थी। लेकिन अब ये रिलीज़ हो पाएँगी या नहीं, ये किसी को नहीं पता। अब ये सभी फिल्में अटक गई हैं और ये कब कैसे रिलीज़ होंगी ये कोई नहीं जानता। नवाजुद्दीन सिद्दीकी की फ़िल्में लोग काफ़ी पसंद करते हैं, उनकी फ़िल्में काफ़ी अच्छी होती हैं और ज़्यादातर नवाजुद्दीन सिद्दीकी की फ़िल्में डायरेक्ट OTT platform पर ही रिलीज़ होती थी। लेकिन अब इस नई पॉलिसी ने सभी के लिए मुश्किलें खड़ी कर दी हैं।